हेलो एवरीवन, सभी आंगनबाड़ी बहनों का स्वागत है आज के इस नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आज हम आप सभी को आंगनबाड़ी केंद्रों में जो पोषाहार मेनू चलाया जाता है उसके संबंध में एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई है। जैसे कि आप सभी लोग पिछला जो पोषाहार मेनू के अनुसार बच्चों को सुबह का नाश्ता और बच्चों को जो भोजन देते थे वो यहाँ पे पूरा बदल चुका है। जी हाँ, icds विभाग ने जो लेटर जारी किया है उस लेटर के साथ साथ जो आई पोषाहार मेनू का लिस्ट है वो भी जारी कर दिया है और 2022 में किस प्रकार से बच्चों को पोषाहार मेनू में बदलाव किया गया है, अब जो बच्चों को पोषाहार मेनू में क्या-क्या खिलाया जाएगा, सुबह के नाश्ते में क्या खिलाया जाएगा, भोजन में क्या खिलाया जाएगा, पूरा का पूरा यहाँ पे बदलाव कर दिया गया है। तो आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लीजिएगा, जिसमें कि हम आपको पिछला जो पोषाहार मेनू है और अब जो पोषाहार मेनू जारी किया गया है उसमें कितना कुछ बदलाव कर दिया गया है इसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को आप अपने आंगनबाड़ी के जो भी ग्रुप है उसमें शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए चलते हैं उस ऑफिशियल लेटर की ओर।
जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं उनतीस चार दो हज़ार बाईस को ये पत्र जारी हुआ है। इस पत्र को जारी करने वाले हैं निदेशक icds और सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी एवं सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी, यानी पूरे बिहार में ये जो नया वाला पोषाहार मेनू है वो लागू होने वाला है। नीचे आएंगे, यहाँ पे इसका विषय देखेंगे, यहाँ पे इस लेटर का विषय देखेंगे जो कि यहाँ पे क्लियर समझ पाएंगे। राज्य के सभी जिलों में आंगनबाड़ी केंद्रों पर दिए जाने वाले पूरक पोषाहार के मेनू निर्धारण के संबंध में, यानी कि आप लोगों का जो भी पूरक पोषाहार का मेनू है फिर से निर्धारित कर दिया गया है। देखिए यहाँ पे लिखा गया है, महाशय उपयुक्त विषय संगिक पत्र के द्वारा राज्य के सभी अड़तीस जिलों में पाँच सौ चौवालीस बाल विकास परियोजना अंतर्गत पूरक पोषाहार कार्यक्रम में प्रासंगिक पत्र के द्वारा स्थापित वर्तमान व्यवस्था को लागू किया गया है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार पत्रांक संख्या इतना दिनांक छः दस दो हज़ार सत्रह के आलोक में पोषाहार का दर दर एवं मानक निम्नवत है। जो यहाँ पे पोषाहार का दर दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं छः से बहत्तर माह के सामान्य और कुपोषित बच्चे, यानी छः माह से लेकर छः साल के जितने भी सामान्य और कुपोषित बच्चे हैं उनको प्रतिदिन के हिसाब से कितना रुपया और कितना कैलोरी और कितना प्रोटीन दिया जाना है, इसका दर यहाँ पे दिया गया है। धात्री माताओं के लिए और गर्भवती माताओं के लिए भी दिया गया है। नीचे यहाँ पे देख सकते हैं, भारत सरकार के दिशा निर्देश के अनुसार पूरक पोषाहार को खाद्य सुरक्षा मानक अधिनियम 2013 तथा भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकार नियम 2011 के अनुरूप होना चाहिए। उपरोक्त दिशा निर्देश के आलोक में आंगनबाड़ी केंद्रों पर पोषाहार के संचालन हेतु मानकों एवं मेनू का निर्धारण किया जाता है। उक्त मानकों के आधार पर प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्रों पर स्कूल पूर्व शिक्षा प्राप्त कर रहे तीन वर्ष से छः वर्ष के बच्चों को पूरक पोषाहार उपलब्ध कराना सुनिश्चित किया जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं साप्ताहिक पोषाहार सूची, यानी कि वर्तमान में बिहार में राज्य के सभी जिलों में पोषाहार संचालन हेतु गर्म पका भोजन के लिए संलग्न अनुलक वन टू थ्री के अनुसार साप्ताहिक पोषाहार संशोधित कर सूची का निर्धारण किया गया है। यानी कि जो आप लोगों का पिछला जो सब पोषाहार मेनू था उसको यहाँ पे संशोधित कर दिया गया है और जो अब नया पोषाहार मेनू जारी किया गया है उसके अनुसार आपको यहाँ पे जो बच्चे हैं उनको यहाँ पे पोषाहार खिलाना है और देना है। जहाँ जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं टीएचआर में अभी यहाँ पे कोई भी बदलाव नहीं किया गया है, जिस प्रकार से आप लोग टीएचआर देते हैं वैसे ही देना है। लेकिन यहाँ पे आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। मॉर्निंग स्नैक्स के बारे में यहाँ पे लिखा गया है, मॉर्निंग स्नैक्स में मौसमी फल या चूड़ा गुड़ अथवा भुना चना मूंगफली देने हेतु विचारोपरांत में यह निर्णय लिया गया है। चलिए हम आपको सीधे वहाँ पे ले चलते हैं जो इसका लिस्ट जारी किया गया है, किस प्रकार से साप्ताहिक मेनू में जो आंगनबाड़ी केंद्रों पर ये लागू होगा, चलिए उसको हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए ये जो आप लोग पोषाहार मेनू का जो लिस्ट देख रहे हैं पीडीएफ, वो नया वाला पोषाहार मेनू 2022 का यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये 2022 का पोषाहार मेनू का लिस्ट यहाँ पे दिखा रहा है। चलिए हम लोग तुलना करते हैं जो पिछला पोषाहार मेनू था और ये जो पोषाहार मेनू है इसमें कितना बदलाव किया गया है। जैसे कि यहाँ पे हिडन कॉस्ट की बात कर ले तो यहाँ पे हिडन कॉस्ट में आपको जो पौष्टिक नमक दिया जाता है वो आर एस बीस रुपये के दर से यानी दो पैकेट, जहाँ पिछला मेनू था उसमें एक पैकेट का जिक्र किया गया था। यहाँ पे जो मसाला स्पाइस देख रहे हैं वो दस रुपये पर डे के हिसाब से सोलह डे का दिखा रहा है। आप लोग उसमें देखे होंगे पहले वाले पीडीएफ में तो वहाँ पे नौ दिन के लिए ही दिखा रहा था। ये जो ईंधन है वो पच्चीस रुपये पर डे के हिसाब से सही है, जो पिछला था वो भी एक इसमें है। यहाँ पे जो परिवहन है वो सौ रुपया दिखा रहा है, जबकि पिछला जो परिवहन उसमें दिया गया था पिछले वाले मेन्यू में वहाँ पे एक सौ पच्चीस रुपया के दर से दिखा रहा था। उसके बाद यहाँ पे टोटल कॉस्ट की बात कर ले, जो हिडन कॉस्ट है, तो जो हिडन कॉस्ट यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं नौ सौ पच्चीस रुपया, वहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे आठ सौ साठ रुपया के हिसाब से वहाँ पे पिछला पोषाहार मेनू है उसमें वो दिखा रहा था। तो चलिए अब हम यहाँ पे गर्म पका भोजन जो साप्ताहिक मेनू है उसको उसकी डिटेल्स यहाँ पे देख लेते हैं कि साप्ताहिक मेनू में कितना बदलाव किया गया है। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं सोमवार को क्या खिलाना है। जैसे कि नाश्ता में यहाँ पे देख पाएंगे भुना चना और मूंगफली नाश्ते में देना है, जबकि पिछले मेनू के अनुसार यहाँ पे अंकुरित चना और गुड़ यहाँ पे दिया जा रहा था। यहाँ पे जो भोजन में है कि भोजन में क्या देना है, तो चावल का पुलाव और भुना चना और मूंगफली, ये जो है इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं कि दिन यहाँ पे क्या देना है नाश्ते में। नाश्ते में यहाँ पे देख सकते हैं केला, पपीता या मौसमी फल आपको मंगलवार को देना है, जबकि भोजन के टाइम यहाँ पे आलू चना का सब्जी और चावल देना है। जो पिछला उसमें दिया गया था मंगलवार को, तो सुबह में यहाँ पे क्या दिया जा रहा था, चूड़ा और गुड़ दिया जा रहा था मंगलवार को सुबह में नाश्ता में। और यहाँ पे जो पौष्टिक लड्डू दे दिया जा रहा था भोजन में, तो वो यहाँ से उसको हटा दिया गया है और इसमें आलू चना सब्जी और चावल का यहाँ पे जिक्र किया जा रहा है। तो इस प्रकार से नया वाला मेनू में देख सकते हैं कितना बदलाव किया गया है। फिर यहाँ पे जो बुधवार है, फिर यहाँ पे बुधवार को देखिए क्या है, अंकुरित चना और गुड़, जो कि उसमें क्या था, सिर्फ चूड़ा गुड़ था और अंडा उसमें दिया जा रहा था। तो यानी कि यहाँ भी यहाँ भी आपको उबला अंडा नहीं देना है, यहाँ पे सिर्फ अंकुरित चना गुड़ देना है। और भोजन के टाइम पे यहाँ सोयाबीन का सब्जी और चावल देना है। बुधवार के दिन यहाँ पे देख सकते हैं सुबह के नाश्ते में केला, पपीता या मौसमी फल और यहाँ पे रसियाव। तो इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत सारे बदलाव कर दिया गया है। जबकि यहाँ पे गुरुवार के दिन सूजी का हलवा दिया जा रहा था और चूड़ा और गुड़ दिया जा रहा था नाश्ते में, तो यहाँ पे ये भी बदल चुका है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिए शुक्रवार के दिन यहाँ पे नाश्ते में क्या देना है बच्चों को, तो शुक्रवार के दिन आपको नाश्ते में दूध देना है और भोजन के टाइम यहाँ पे कद्दू दाल व चावल और साग दाल व चावल, इस प्रकार से यहाँ पे मेनू में बदलाव किया गया है। और 100 एम एल पानी में घोलकर बच्चों को दूध देना है शुक्रवार के दिन। शनिवार के दिन देखिए यहाँ पे क्या देना है, शनिवार के दिन भी यहाँ पे केला, पपीता या मौसमी फल देना है बच्चों को नाश्ते में और यहाँ पे चावल दाल का खिचड़ी देना है। तो शनिवार के दिन तो ये ठीक है, शनिवार के खिचड़ी दिया जाता है, लेकिन सुबह के नाश्ते में यहाँ पे चूड़ा गुड़ दिया जा रहा था, लेकिन यहाँ पे अब केला, पपीता या मौसमी फल दिया जाएगा। और इसी के अनुसार आपको खाद्यान्न पंजी भी भरना होगा। और उसके बाद यहाँ पे तीसरे नंबर अनुलग्न में देख लेते हैं कि यहाँ पे जो साप्ताहिक पोषाहार सूची है वो इसमें क्या-क्या बदलाव कर दिया गया है, किस प्रकार से बच्चों को देना है। 25 दिन के लिए यहाँ पे आपको जो बच्चों को पोषाहार दिया जाता है उसको यहाँ पे देना है। और यहाँ पे छोटा सा नोट करके यहाँ पे दिया गया है कि एक अतिरिक्त दिन को गर्म पका भोजन में तीन रुपया निन्यानवे पैसे के दर से एवं नाश्ता में एक रुपये के दर से विशेष पोषाहार दिया जाएगा। यानी 24 दिन के लिए दिया जाता है और जो एक दिन के लिए विशेष पोषाहार है वो इस प्रकार दिया जा सकता है, जैसे कि यथा चाउमीन, मैगी, पूरी सब्जी इत्यादि। तो इस प्रकार से जो नया वाला मेनू है पूरा का पूरा बदल चुका है। देख सकते हैं किस प्रकार से मेनू का लिस्ट यहाँ पे जारी किया गया है। पिछले मेनू के अनुसार ये जो मेनू है वो पूरा बदल चुका है। तो तीनों अनुलग्न के बारे में हमने आपके, आपको यहाँ पे दिखा दिया है क्या-क्या इसमें बदलाव किया गया है। तो उम्मीद है आप सभी को इस साप्ताहिक मेनू के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी कि कब कब क्या देना है। वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि और भी आंगनबाड़ी बहनों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।